हेलो दोस्तों, राधे राधे, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Shradha Home Life में। और अभी भुट्टे का सीजन चल रहा है, बहुत सारे ताज़े फ्रेश भुट्टे आ रहे हैं, तो क्यों ना इन्हें साल भर के लिए store करके रखा जाए, जिससे कि मक्के का आटा या फिर पॉपकॉर्न के लिए तो ये सबसे बेस्ट है। तो इन भुट्टों को लेने से पहले ना आपको ये जान लेना ज़रूरी होता है कि किस भुट्टे का पॉपकॉर्न खूब बढ़िया से बनकर आता है। तो जो हम गोल वाले भुट्टे लेते हैं, जिसके दाने गोल गोल होते हैं, बिल्कुल ये वाले, इसे जब आप सुखा करके यूज करेंगे ना तो पॉपकॉर्न खूब बढ़िया बन करके तैयार होते हैं। वैसे तो मकई बहुत सारे आते हैं, लंबे दाने आते हैं, चौड़े दाने आते हैं, लेकिन आटे के लिए वो सब बेस्ट होते हैं। लेकिन पॉपकॉर्न के लिए जो गोल वाले दाने मकई के होते हैं ना, वो सबसे बढ़िया होते हैं। और हमें वैसा मकई सुखाने के लिए क्या करना होता है कि इन भुट्टों को ना छिलके के साथ सूखने देना होता है। जब छिलके के साथ ये दाने खूब बढ़िया से सूख जाए, तब इन्हें छिलका उतार कर इनके दानों को निकाल लीजिए और इनकी गुठलियों को हटा दीजिए। अब इन दानों को दो दिन के लिए धूप में अच्छी तरह से सुखा लीजिए और सुखाने के बाद इसे store करने के लिए इसमें हल्का फुल्का नमक डाल करके आप रख सकते हैं, जिससे कि ये साल भर चल जाता है। और जब आप इसकी पॉपकॉर्न बनाएंगे ना तो ये खूब बढ़िया पॉपकॉर्न बन करके निकलेंगे। तो चलिए पॉपकॉर्न हम बना करके भी दिखाते हैं। जब ठंड का मौसम होता है ना, तब बच्चे ज़्यादा डिमांड करते हैं इसे खाने का, और जब आप store करके रखते हैं तो फिर आप जब चाहे इसे बना सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम तीन चम्मच के लगभग हम रिफाइन ऑयल डालेंगे कढ़ाई में, और कढ़ाई को अच्छी तरह से पहले गर्म करेंगे और फिर इसमें हम डालेंगे एक से दो चम्मच के लगभग नमक और इन सबको थोड़ा हम गर्म होने देंगे। जब ये अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा, एकदम गुनगुना सा, तब इसमें हम इन भुट्टों को डाल देंगे और ये भुट्टे बहुत ही बढ़िया पॉपकॉर्न में बन करके तैयार हो जाते हैं। और घर में जब भुट्टे हो ना तो आप जब चाहे तब बना करके पॉपकॉर्न खा सकते हैं। वैसे तो मार्केट में भी ये मिल जाता है, लेकिन मार्केट की चीज़ें ज़्यादा महंगी पड़ती है। अगर आप होममेड बना करके रखते हैं तो एक तो ये सस्ती पड़ती है, ऊपर से ये जब आप चाहें बना करके खा सकते हैं। मकई के दाने को कढ़ाई में डालने के बाद इसे हम चम्मच से चला लेंगे और चलाने के बाद इसे ढक देना है। इसे आप कुकर में भी बना सकते हैं, लेकिन इसे हम कढ़ाई में बनाएंगे। और अब आप इसकी आवाज़ को सुनिएगा। आप इस मकई के दाने को कुकर में डालिए या फिर कढ़ाई में, पॉपकॉर्न खूब बढ़िया बन करके तैयार होता है। और यहाँ मैंने कढ़ाई में थोड़े ही दाने डाले हैं, जैसा मुझे लग रहा था कि ये कढ़ाई से बाहर ना आ जाए इसीलिए मैंने इसमें कम डाला है। और ये ऊपर थाली के बाहर ना आ जाए इसीलिए मैंने इसे चम्मच से दबा करके रखा हुआ है, ताकि ये जो पॉपकॉर्न है कढ़ाई के बाहर ना आए।
आप ये पॉपकॉर्न झटपट से घर में बना सकते हैं। हेल्दी सा स्नैक्स है, बच्चों को बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। और अगर घर में चीज़ें रखी हो ना तो बच्चों को झटपट से कुछ देने में अच्छा भी लगता है और आसानी भी होती है। और ये देखिए, ये पॉपकॉर्न कितना बढ़िया बन करके तैयार हो गया है। और गर्मा गर्म पॉपकॉर्न जब ठंडी के मौसम में आप खाएँगे ना तो बहुत ही बढ़िया लगता है। अभी बरसात का भी सीज़न हल्का फुल्का है तो ज़रूर से कोशिश करें कि इस तरह के मकई के दाने को छुड़ा करके अच्छी खासी धूप जब निकल रही हो तो इसे सुखा ले और सुखा करके साल भर के लिए store कर ले। तो ये देखिए पॉपकॉर्न बन करके तैयार है। एक एक दाना खूब बढ़िया से फूट गया है, कुछ भी बाकी नहीं बचा है। तो ये देखिए इसकी थाली की हालत देखिए, जब ये पॉपकॉर्न बन रहा था तो इस थाली में नमक और तेल के कितने छींटे पड़े हुए हैं। तो खूब बढ़िया ये पॉपकॉर्न घर में बन करके तैयार हो जाता है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसे। और मैं तो इसे साल भर के लिए store कर लेती हूँ। और जब भी आप इसे store करें ना तो उसमें नमक ज़रूर डालकर रखें, नहीं तो इसमें बहुत जल्दी कीड़े लग जाते हैं। और अगर आपको पॉपकॉर्न के लिए भुट्टे चाहिए तो यहाँ पर एक बात का खास ध्यान रखिएगा कि गोल वाले जो मकई के दाने होते हैं उसे ही लीजिएगा और भुट्टों को बहुत बढ़िया से सूखने दीजिएगा। उसके बाद मकई के दाने उससे अलग कीजिएगा। बढ़िया से सूखने के बाद जो अंकुरन वाला पार्ट होता है ना, मकई के दाने के साथ ही निकल के बाहर आता है। और जब आप इसे पकाएँगे तब पॉपकॉर्न खूब बढ़िया बन करके निकलता है। तो अगर मेरी आपको टिप्स और ट्रिक अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय, राधे राधे।